कानबूर का ये NGO जो सतन 2010 में शुरू हुआ और जिसका सारा पैसा विदेश से कैमपेशन के नाम पर गरीब बच्चों के लिए पीचा जाता है ताकि वो मासूम बच्चे अपनी जरूरतों को पूरा कर सके और पट लिख कर अपने पैरों पर खड़े होकर देश में अपना नाम रोशन कर सके लेकिन ऐसा होना ये मुम्किन नहीं लग रहा तो कि पैसा या दूतरी सुविधा जो बच्चों को घीजी जाती है वो उन बच्चों को इतनी आसानी से नहीं मिलती हम ऐसे ही एक कानपूर के चकेरी सिस एंजियो मर्थूमा बाल फिकास केंद का हाल आपको दिखा रही है जहां पर उस जगें काम करने वाले साथ आज करंचारियों को सिर्फ इतलिए हटा गिया क्योंकि उन्होंने जब वहां की इंचार से पूछा कि बच्चों के नाम पर जब विदेशों से लाखों रुपए उपहार बच्चों की पीज, कॉपी, किताब, यूनिफॉर्म और समय समय मिलने वाली अन्यवस्तुएं मुप्त मिलती हैं तो फिर क्यों बच्चों से इन सब जीजों के नाम पर पैसा आप लेती हैं बसे ही पूछने पर इन करमचारियों को भारी पड़ गया और अपनी नौकी से हाथ धोना पड़ा और ये कहकर निकाल दिया कि आप लोगों का एग्रिमेंट खत्म हो गया जब हमारी टीम ये सारी हकीकत चानने के लिए उन बच्चों के खर पहुंची तो वहाँ पर मादूट बच्चों के परिवार से हमने बात की तो सभी का ये कहना था कि हमें जो सामान दिया जाता है उसके हम लोगों से आज़व पैसे लिये जाते हैं जसकी परिवारों में बताया कि हमसे योविपॉम और पीज के नाम पर पैसे लिये गए और दूसरे ने बताया कि मेरे बच्चे के नाम पर तीवी आया था जिसका हमसे 1200 रुपए मांगा गया जिसको हम एक महीने बाद एकठा करके दे बाए और उसके बाद हमें तीवी दिया गया जो कॉपी किताब है उसका जो कॉपी किताब है उसका के वर्या करें हो कुछ भी निलता है जैसमा को के वल मिलता बड़ी अध्या में में मिलता है आध्या ड़ह करें तो गइन्धों कर दे उसके पdasher जाओ पहले तो पहले आंगे आधा पैसा मांगती है अभी पर साल के भी पैसा हम 500 तायती सुपाय उनको बाकी है अभी नहीं दे पाए उनके अब अपकी कहीं है किम भीति यह मीटिंग में गए नहीं हुई जी पिरेस पल ने पकी कहा है कि इसा है समझी के बचों का पैसा पीसा कुछ थोड़ा-थोड़ा क परके दीजिए तो हमका आप देख रहे हैं सिस्टर मेरे पास गुंजाइस वोगी तुदेंगे नहीं हम लड़की को बैठाल भी सकते हैं मेरे पास अब गुंजाइस नहीं न किसी तरफ से परिवारों और अभिभागों को जब पता चला कि ये सारी चीज़ें विदेशों से उनके बच्चे के नाम पर मुफ्ता आती हैं तो उन गरीब बच्चों ने जब एंजियो जाकर वहां की इंजाद से बात करनी चाही तो उन्होंने इस बारे में बात करने से साफ मना कर दिय और जिन लोगों को हटाया गया है उन्हें देख लेने की बात कही और जब हमारी टीम ने बात करनी चाही तो उन्होंने बात करने से मना कर दिया यहाँ पर काम करने वाले जोहित ने बताया कि वो यहाँ पर खाना बनाने का काम करता है और उसके भी बच्चे इसी कमपैंशन में है और बच्चे को जो सामान दिया जाता है वो उसका पैसा उसकी तन्खोह से कटवा लेते हैं अब उसके परिवाश की ऐसी हालत हो गई है कि रोहित की माता जी को ये डरसत आने लगा है और इसी के चलते माता जी की हालत इसनी खराब हो गई है कि उन्हें कुछ दिनों पहले अस्काल के आइस्यों में भर्ती करवाना पड़ा ये किस्ता यहीं खर्ट नहीं हुआ, विजबारे में जब हमने आइंजियो के डारेक्टर से फोन के बात करनी चाही, तो उनका जवाब भी यही था, जो आपको करना हो, आप करो पंदरा सोर उदर देते हैं, आज भी सेलरी सर उतनी नहीं है और तीन चार जगी हमसे काम लेते हैं, इसका नतीजिया सर यह रहा कि करते रहे, मजबूरी रही कि बच्चे छोटे सर अमदो करते हैं, इसको करते रहे, कापी दगाया भी उठाया है उसका, सारा काम लेते रहे, उसके बाद सर अधम से बीना बताए न LA काल काड़ी, और दोसरे के लिए के पैसे जबा करो दो बच्चो के पैसे जबा करें, साल साल भर का करीबाट 900 रुपई है, साल साल भर का निकाल किमि बहुर्षण से जो पैसा आता है वो पहले दि भी जाता है और्फिर वहांसे वो लोग उस पैसे और शhin्न मेर गाषक नामक सबन्स सकी भिजिते हैं और इसले मेरन को फीच्शन के इंचार्ब इस आपको पनले केंवन धे ज्वारा रिपोर्ट लगाई जाती है तो इसमें सब कुछ सही दिखाया जाता है लेकिन सबसे बना सवाल इतने लाखों रुपए का ही धेर पेस कई सालों से खोता चला रहा है और कोई जवाब देनी वाला नहीं है अब देखना ये होगा कि इन वरीब बच्चों और इनकु मिलेगा या नहीं रिकास सोलोमोन कांपूर समच और एक्स्ट्रेस